बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है free redicals. हम आज पढ़ेंगे कि free redicals क्या है, how free radicals are generated, some examples of free radicals. Free radical. Free radicals are atoms or group of atoms possessing odd number of electrons. Free radicals या तो एटम्स है या ग्रुप ऑफ एटम्स भी हो सकते हैं जिसमें ऑड नंबर हो, ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, यानी अनपेयर हो। जैसे हमें पता है कि एक इवन नंबर्स होते हैं, एक ऑड नंबर्स होते हैं। ऑड नंबर्स होते हैं वन थ्री सेवन फाइव सेवन और इवन नंबर होते हैं टू फोर सिक्स जो पेयर में होते हैं। तो हमें Redicals में क्या होता है कि उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये हमारे पास एक example है कि free radical में एक जो है इलेक्ट्रॉन वो अनपेयर होता है। अब free radicals किस तरह से जनरेट होते हैं? Free radicals are generated by homolytic. Homo means same or equal, lytic means breakage, break down होना। Breakage of bond between two atoms when they absorb heat or light energy. Free radicals तब बनते हैं जब इक्वल ब्रेकेज हो किसी दो, किसी भी दो एटम्स के बीच में जो बॉन्ड होता है। क्यों हो? जब वो हीट या लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करे, उस वक्त जो उनके बीच होमोलाइटिक ब्रेकेज होती है और Redicals बनते हैं। तो homo means same, lytic means same or equal, lytic means breakage, breakdown होना। अब हमारे पास फॉर example एक मॉलिक्यूल है, उसके बीच में एक कोवेलेंट बॉन्ड है। फॉर example ये दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन के साथ जुड़ के उन दोनों ने अपना डुप्लेट जो है वो कंप्लीट किया हुआ है। अब जब इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड है उनकी ब्रेकेज होगी तो वो अलग-अलग हो जाएंगे। एक हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन अलग कर देगा और एक हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन ले लेगा, तो दोनों क्या हो जाएंगे? Free radicals हो जाएंगे। A free radical is extremely reactive species. Free radical जो है वो हाईली रिएक्टिव होता है and it has tendency to complete its octet, और उसमें एक सलाहियत होती है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने की या डुप्लेट कंप्लीट करने की। जैसे हमारे पास हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन जो है अपना डुप्लेट कंप्लीट करने की सलाहियत रखता है। जब वो free radical होता है तो वो हाईली रिएक्टिव होता है और अपना डुप्लेट, डुप्लेट कंप्लीट करता है।
It is represented by putting dot over the symbol of an element. ये रिप्रेजेंट कैसे होता है? किसी भी एलिमेंट के ऊपर हम डॉट देखें तो वो क्या है? वो रेडिकल है। अब हमारे पास है क्लोरीन। सी एल टू एक मॉलिक्यूल है। जब सनलाइट या लाइट एनर्जी उसके ऊपर एब्जॉर्ब होती है तो वो अलग-अलग हो जाते हैं। जैसे क्लोरीन के बीच में ये बॉन्ड है, कोवेलेंट बॉन्ड है, क्योंकि क्लोरीन के पास सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और दूसरे क्लोरीन के पास भी सात इलेक्ट्रॉन है। अब वो क्या करेंगे? शेयरिंग करेंगे। वो अपना इलेक्ट्रॉन एक उसको देगा और वो उनके बीच में एक म्यूचुअल शेयरिंग होती है, कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। जब सनलाइट इनके ऊपर आती है, एब्जॉर्ब करते हैं ये सनलाइट को, तो ये ब्रेक डाउन हो जाते हैं, होमोलाइटिक ब्रेकेज होती है। जैसे वो अपना इलेक्ट्रॉन, उसका इलेक्ट्रॉन अलग हो जाएगा और वो क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन अलग हो जाएगा, तो दोनों अलग-अलग हो जाएंगे। तो ये दोनों क्या हो गए? ये हो गए free radical. हमारे पास एक और example है मीथेन का, कि कार्बन जो है वो टेट्रावेलेंट है, उसके उसके पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटर मोस्ट शेल में, और वो जो है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए चार, उसको चार और इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वो हाइड्रोजन के साथ म्यूचुअल शेयरिंग करता है। चार हाइड्रोजन चार कार्बन से मिलकर उनका डुप्लेट कंप्लीट होता है और कार्बन अपना ऑक्टेट कंप्लीट करता है। जब इनके, जब ये हीट या लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं तो इनमें ब्रेकेज होता, ब्रेकेज होता है। जैसे एक हाइड्रोजन जो है वो अलग हो गया, उसका इलेक्ट्रॉन अलग हो गया और कार्बन का भी अनपेयर इलेक्ट्रॉन हो गया, तो दोनों अलग-अलग Redicals हो गए। देखिए सी एच थ्री डॉट है और एच डॉट, तो दो अलग-अलग Redicals बन गए हमारे पास। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो मुझसे। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में जो है वो आयंस को डिस्कस करेंगे और difference between ions and free radicals को डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।